देखिए A N B news पर हिमाचल का महासंग्राम।
बारह नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए जिला कांगड़ा में आज पोलिंग पार्टियों को रवाना कर दिया गया है। जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर निपुण जिंदल ने कहा कि जिला कांगड़ा के पंद्रह विधानसभा क्षेत्रों में कुल सोलह सौ सत्ताईस मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिनमें से सोलह सौ पच्चीस मुख्य मतदान केंद्र हैं और बड़ा संभाल और सिद्धबाड़ी में दो उत्कृष्ट मतदान केंद्र बनाए गए हैं। डॉक्टर निपुण जिंदल ने कहा कि जिला कांगड़ा के अति दुर्गम क्षेत्र बड़ा संभाल संगाल के लिए आधी टीम को बुधवार को जबकि आधी टीम को आज हेलीकॉप्टर के माध्यम से रवाना कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि जिला कांगड़ा के विभिन्न मतदाता मतदान केंद्रों के लिए करीब दो सौ उन्नीस टीमें रवाना की गई हैं। साथ ही मतदान से संबंधित सामग्री को भी भेजा गया है। उन्होंने कहा कि आज शाम पाँच बजे के बाद जिला भर में चुनाव प्रचार पूरी तरह से थम गया है।
देखिए, पूरे कांगड़ा ज़िला के अंदर सोलह सौ सत्ताईस हमारे पोलिंग स्टेशन हैं, जिनमें सोलह सौ पच्चीस मेन पोलिंग स्टेशन हैं और दो हमारे ऑक्सिलरी पोलिंग स्टेशन हैं। एक बड़ा बंगाल का पोलिंग स्टेशन है और धर्मशाला कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर सिद्धबाड़ी एक पोलिंग स्टेशन है। तो बड़ा बंगाल के लिए जो टीम है वो कल रवाना हमने करनी थी, परंतु क्योंकि हेलीकॉप्टर की एक ही सॉटी हो पाई तो जो ई वी एम्स हैं और साथ में जो आधी टीम है वो कल बड़ा बंगाल पहुंच गई है और जो बाकी बची हुई टीम थी वो आज बड़ा बंगाल मॉर्निंग के अंदर पहुंच चुकी है हेलीकॉप्टर के माध्यम से। और जो बाकी टीम्स हैं उनकी सभी जो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ हैं उनसे आज रवानगी होनी है। और अब तक बारह बजे तक यदि मैं बात करता हूं तो लगभग दो सौ उन्नीस टीमें पूरे ज़िला भर में अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ के अंदर जो हैं वो रवाना हो चुकी हैं। आज सभी टीम्स को जो हमारा ई वी एम्स हैं वो भी प्रोवाइड की जाएंगी। साथ ही साथ जो इलेक्शन मटेरियल है, चाहे वो पोलिंग स्टेशन स्पेसिफिक हो चाहे वो नॉन पोलिंग स्टेशन स्पेसिफिक हो, वो भी सारा आज प्रोवाइड किया जाएगा। और आज मैं खुद भी जायज़ा ले रहा हूँ जगह जगह जाकर की जो डिस्पैच की जो व्यवस्थाएं हैं, जो सुविधाएं हैं वो अपेक्षित जो थी उसके अनुरूप है कि नहीं है। और अभी तक जो ये प्रोसेस है स्मूथ चल रहा है और मैं मानता हूँ शाम को तीन चार बजे तक हमारी सारी जो पोलिंग पार्टीज़ हैं ज़िला कांगड़ा के अंदर डिस्पैच हो जाएंगी। देखिए, क्योंकि माननीय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो जो दिशा निर्देश होते हैं उसमें लास्ट सेवेंटी टू आवर्स और फोर्टी एट आवर्स के अंदर जो हमें सर्वेलेंस एक्टिविटीज़ है उस पर ज़्यादा उसको इंटेंसिफाई करने का जो निर्देश हमें रहते हैं, तो इसके चलते हमने जितने भी हमारी फ्लाइंग स्क्वाड्स हैं उनको भी आदेश दिए हैं कि वो एक स्टैटिक जो नाके हैं उसको लगाना शुरू करें, क्योंकि आज शाम को पाँच बजे जो कैंपेन पीरियड है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो हमारी जो वीडियो सर्वेलेंस टीम्स हैं उनके साथ एक मजिस्ट्रेट अटैच करके उनको भी एफ एस टी और एस एस टी का जो कार्य है वो दिया जाएगा। साथ ही साथ आज ये भी आदेश पारित कर दिए गए हैं कि कोई भी असेंबली जो है या कोई भी पॉलिटिकल कैंपेन है वो आज शाम पाँच बजे से प्रतिबंधित रहेगा। ये धारा एक सौ चौवालीस के तहत ये आदेश जारी किए गए हैं। और साथ ही साथ जितने भी लिकर वेंड्स हैं, जितने भी ठेके हैं, वो भी आज शाम को पाँच बजे से लेके परसों शाम पाँच बजे तक बंद रहेंगे।
और ये सभी जो निर्देश हैं वो दिए गए हैं और सभी फील्ड टीम्स को भी ये बोला गया है कि अपने अपने एरियाज़ के अंदर वो अपनी जो चौकसी है उसको बढ़ा दे, अपने नाकों की फ्रीक्वेंसी है उसको बढ़ा दे और यदि कोई भी ऐसी इलीगल गतिविधि उनके ध्यान में आती है, चाहे वो लिकर डिस्ट्रीब्यूशन को लेके हो, चाहे वो कैश डिस्ट्रीब्यूशन को लेके हो, चाहे वो गुड्स के डिस्ट्रीब्यूशन को लेके हो, उसके ऊपर पैनी नज़र रखें और उसके ऊपर जो उपयुक्त कार्रवाई है वो की जाए।
वहीं आपको बता दें कि बारह नवंबर को होने वाले हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए जिला कांगड़ा में आज पोलिंग पार्टियों को रवाना कर दिया गया है। जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर निपुण जिंदल ने कहा कि जिला कांगड़ा के पंद्रह विधानसभा क्षेत्रों में कुल सोलह सौ सत्ताईस मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जिनमें से सोलह सौ पच्चीस मुख्य मतदान केंद्र हैं और बड़ा संभा संगाल और सिद्धबाड़ी में दो उत्कृष्ट मतदान केंद्र बनाए गए हैं। डॉक्टर निपुण जिंदल ने कहा कि कांगड़ा के अति दुर्गम क्षेत्र बड़ा बंगाल के लिए आधी टीम को बुधवार को जबकि आधी टीम को आज हेलीकॉप्टर के माध्यम से रवाना कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि जिला कांगड़ा के विभिन्न मतदान मतदान केंद्रों के लिए करीब दो सौ उन्नीस टीमें रवाना की गई हैं। साथ ही मतदान से संबंधित सामग्री को भी भेजा गया है। उन्होंने कहा कि आज शाम पाँच बजे के बाद जिले भर में चुनाव पर रोक लग गई है। आपको बता दें कि हिमाचल चुनाव को लेकर लगातार सरगर्मी बढ़ी हुई है। बीजेपी कांग्रेस प्रचार प्रसार में जुटी हुई हैं। वहीं आज से चुनाव प्रचार पर जनसभाओं पर रोक लग गई है, जिसके बाद से अब सभी पार्टियां नुक्कड़ सभाएं और लोगों से डोर टू डोर प्रचार कर रही हैं। लोगों के घरों पर जाकर प्रत्याशियों से और प्रत्याशी लोग मतदाताओं से मुलाकात कर रहे हैं, अपने पक्ष में मतदान करने की अपील कर रहे हैं। वहीं हिमाचल में ओ पी एस एक बड़ा मुद्दा है, जिसे भुनाने के लिए कांग्रेस लगातार प्रयास कर रही है। कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी ने इस ओ पी एस को लेकर अपने संकल्प पत्र में शामिल होने की बात कही है और उन्होंने कहा कि पहले कैबिनेट में ही ओ पी एस के मुद्दे को सुलझाया जाएगा और जो यहाँ पर रिटायर्ड कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी हैं, उन्हें बहाल किया जाएगा। वहीं धर्मशाला से अधिक जानकारी के लिए हमारे संवाददाता संजय अग्रवाल जुड़ गए हैं। संजय, चुनाव पर पूरी तरीके से रोक लग गई है, अब सभी पार्टियां जनसभाएं नहीं कर पाएंगी, डोर टू डोर प्रचार करेंगी, पोलिंग पार्टियां भी रवाना हो गई हैं, क्या कुछ अपडेट है?
जी जी रवि जी, मैं बता दूं कि आज ही प्रदेश के सबसे बड़े जिला कांगड़ा में जो है चुनाव प्रचार थम गया है। अब किसी भी प्रकार की रैलियां, कोई भी शोर शराबा जो है पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। इसके साथ ही पूरे जिला कांगड़ा में जो कि शराब की बिक्री पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। साथ ही पूरे जिला कांगड़ा में धारा एक सौ चौतालीस लगा दी गई है और किसी भी जगह पांच से ज्यादा जो है लोग इकट्ठा नहीं हो सकते हैं। इसके साथ ही पुलिस का जो है सुरक्षा के पुख्ता प्रबंध किए गए हैं। पोलिंग पार्टियों को जो है अपने अपने पोलिंग बूथों पर रवाना कर दिया गया है।
जी रवि जी।
वहीं संजय जी, चुनाव के समय और मतदान के समय एक चीज़ का विशेष ध्यान दिया जाता है कि जो क्षेत्रीय लोग होते हैं, जो क्षेत्रीय नेता होते हैं, लगातार जनता के बीच में जाते हैं और प्रचार की बात समेत मतदान करने की बात तो कहते हैं, लेकिन उसके बीच में जो गलत गतिविधियां होती हैं, पैसा देना, दारू बांटना, तमाम ऐसी चीजें होती हैं जिन्हें लेकर शासन और प्रशासन लगातार कदम उठाते रहे हैं हर प्रदेश में। लेकिन क्या इन सारी चीज को लेकर शासन प्रशासन पहले से सतर्क है?
जी जी रवि जी, मैं बता दूं, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जिला कांगड़ा में जो है जिला प्रशासन, इसके साथ पुलिस प्रशासन ने पहले से ही इस पर पूरी तरह से निगरानी रखी हुई है कि किसी प्रकार की सब अगर कोई नेता या कोई उम्मीदवार जो है शराब किसी को बांटता है, पैसे का लालच देता है, अपने हक में वोट देने के लिए उनको और मतलब लालसा देता है, उस पर उनकी पूरी नजर रखी हुई है। और अगर आने वाले बारह तारीख को जब मतदान है तब अगले वाले दो दिनों में भी ये पूरी नजर रखी जाएगी। और कोई भी ऐसी कार मतलब इनको लगता है कि मतलब कोई गलत गतिविधियों को लेकर लोग सम्मिलित है तो उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है, उन पर कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। जी रवि जी।
वहीं संजय, आज से चुनाव प्रचार पर रोक लग गया है। बीजेपी और कांग्रेस लगातार प्रचार कैंपेन किए। कांग्रेस के कांग्रेस के बड़े दिग्गज नेता हिमाचल में अपने डेरा जमाए और प्रचार लगातार कर रहे हैं। वहीं बीजेपी की तरफ से भी इस बार का चुनाव और जमीनी हकीकत आपने देखा है कि हिमाचल की जनता की पुकार क्या है, उनकी मांग क्या है। आपको क्या लगता है कि आने वाले कल में क्या बड़ा उलटफेर देखने के लिए मिलेगा या फिर एक बार फिर बीजेपी सत्ता की ओर अग्रसर होगी?
जी रवि जी, मैं बता दूं, चुनाव से पहले भाजपा जिस प्रकार से मिशन रिपीट और इस बार की दौर बदलेगा और फिर से भाजपा की सरकार सत्ता में आएगी, एक बदलाव होगा। क्योंकि हिमाचल में मैं बता दूं हमेशा ही ये एक प्रथा रही है कि पांच साल भाजपा, पांच साल कांग्रेस। लेकिन भाजपा इस बार बदलाव के पूरे उसमें जोश में थी, लेकिन भाजपा ने जिस प्रकार को टिकटों का आवंटन किया और इसमें कुछ भाजपा के नेता रुष्ट हुए हैं, उसको लेकर भाजपा का जो पलड़ा एकदम से टूटा है। और अब जो हालत भाजपा की देखी जाए तो लगता नहीं कि भाजपा बड़ी आसानी से जो है कि सत्ता पे आ जाएगी। अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस की हालत भी अभी फिफ्टी फिफ्टी चली हुई है कि कांग्रेस भी अभी इतनी मजबूती से देखी नहीं जा रही है कि वो पूरे बहुमत के साथ या ज्यादा सीटें लेके अपनी सरकार प्रदेश में बना पाएगी। जी रवि जी।
वहीं संजय, सवाल ये भी खड़ा होता है कि हिमाचल को लेकर लगातार एक बार दो हज़ार चौबीस का आहट, अगर जो भी पार्टी हिमाचल चुनाव जीतेगी दो हज़ार चौबीस में एक बार फिर आहट देगी। लेकिन वहीं हम आएंगे सुरक्षा व्यवस्था को लेकर, पोलिंग पार्टियों को रवाना कर दिया गया है, ये खबर तो आई है, लेकिन सवाल यह है कि जो पोलिंग पार्टियां रवाना हुई हैं इनके पास ई वी एम की सारी सुविधा, क्या सारी कुछ नॉलेज या फिर जो इनके ट्रेनिंग दी जाती है, इन सारों चीज़ों को लेकर जो निर्, निर्वाचन अधिकारी हैं, निर्वाचन आयोग के लोग हैं, क्या ये पूरी तरीके से सतर्क मोड़ पे हैं? संजय?
जी जी रवि जी, मैं बता दूं कि जो भी पोलिंग जो पोलिंग टीमें जो रवाना की हैं, इनको पहले ही जिला प्रशासन द्वारा प्रशिक्षण दिया गया है किस प्रकार से जो ई एन वी मशीनें हैं उनको हैंडल करना है, किस प्रकार से मतदाता जो है वो वोटिंग करेंगे, वो किस प्रकार वो मतदाता को अगर किसी चीज का पता नहीं लगता वो किस तरह से उनको गाइड करेंगे, इसको लेकर उनको पूरा प्रशिक्षण दिया गया है। इसके साथ ही जो मतदान के दिन है जिला प्रशासन की जो अन्य जो दस्ते हैं जो मतलब पूरी चौकसी रखेंगे, उनकी अलग से टीमें हैं जो मतदान के दिन जितने भी पोलिंग बूथ है विधानसभा के क्षेत्र में उनमें समय समय पर छापे की मतलब छाप, आप छापे क्या निगरानी नहीं भी निगरानी भी करेगी। तो प्रशासन की तरफ से ये पूरी जो तैयारियां की गई हैं। जी रवि
वहीं संजय, एक लास्ट प्रश्न है हमारा, धर्मशाला का अगर मुद्दा देखा जाए, धर्मशाला के लोगों की पुकार क्या है और धर्मशाला का मेन मुद्दा क्या है?
जी रवि जी बता दूं कि धर्मशाला में पीछे कोरोना काल में देखा जाए तो यहाँ पे टूरिस्ट जो है कि यहाँ पे सारे होटल व्यवसायी हैं, होटल व्यवसायियों को जो काफी जो यहाँ पे मतलब संकट के दौरान आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ा था, कईयों के होटल भी बिके हैं, रोजगार बिल्कुल मतलब चौपट हुआ है और उनको अभी तक उनमें रोष है कि प्रदेश सरकार की तरफ से उनको किसी भी प्रकार की आर्थिक जो मदद नहीं मदद नहीं दी गई। और ये चाहते हैं कि अब की मतलब यहाँ पे बदलाव हो गई, अब कांग्रेस की सरकार में या कोई ऐसी या कुछ ऐसा बदलाव होगी जिसको कि उनको राहत मिल सके, क्योंकि जो होटल व्यवसायी हैं उनको कहना है कि उनको ऊपर करोड़ों का कर्जा है, जो बैंकों वाले लगातार उनको मतलब कर्जा लौटाने के लिए दबाव डाल रहे हैं, लेकिन वो इतने असहाय हैं कि वो कर्जा वो भर नहीं पा रहे हैं। तो उसकी भरपाई के लिए उनको काफी रोष और वो चाहते हैं कि सरकार ऐसी है कि उनकी इस संकट को देखते हुए उनकी कुछ मदद करे।
संजय, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे साथ जुड़े और अधिक जानकारी साझा किए। हिमाचल प्रदेश में आज शाम पाँच बजे से चुनाव प्रचार थम गया है और साथ ही पोलिंग पार्टियां भी मतदान केंद्रों के लिए रवाना हो गई हैं। वहीं ऊंचाई वाले मतदान केंद्रों में बर्फबारी की स्थिति से पोलिंग पार्टियां और चुनाव सामग्री चैपर्स के माध्यम से भेजी गई है। वहीं चुनाव प्रचार थमते ही पड़ोसी राज्यों से लगती सीमाओं को सील कर दिया गया है। प्रचार के अंतिम दिन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कांगड़ा के शुला और पावंटा साहिब में रैलियां किए, तो वहीं कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी सत्तावन में जनसभा को संबोधित की। वहीं प्रियंका शिमला में रोड शो भी की। आपको बता दें कि भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा, यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ, उत्तराखंड के सी एम पुष्कर सिंह धामी, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी की भी रैलियां संपन्न हो चुकी हैं और अब सिर्फ डोर टू डोर प्रचार हो रहा है। वहीं कांग्रेस सभी अड़सठ विधानसभा क्षेत्रों में विजय आशीर्वाद रैली निकालेगी। इस रैली की शुरुआत मंदिर में पूजा अर्चना के बाद कांग्रेस शुरुआत करेगी।
वहीं बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां जिला निर्वाचन अधिकारी पंकज राय ने अड़तालीस बिलासपुर सदर निर्वाचन क्षेत्र के पोलिंग पार्टियों को अपने अपने गंतव्य स्थान के लिए रवाना कर दिया है। उन्होंने स्वतंत्र, निष्पक्ष, पारदर्शी व शांतिपूर्वक मतदान प्रक्रिया को पूरी करने के लिए पोलिंग पार्टियों को सदस्यों को और शुभकामनाएं भी दी है। वहीं उन्होंने कहा कि भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार सभी पोलिंग पार्टियां मतदान प्रक्रिया में अपने अपने कार्यों का निर्वहन जिम्मेदारी पूर्वक करेंगी। जिले में सभी चार सौ अठारह पोलिंग पार्टियों को मतदान केंद्रों के लिए रवाना कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि आज चुनाव प्रचार थम चुका है, जिसके बाद पोलिंग पार्टियों को उनके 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 स्थानों के लिए रवाना कर दिया गया है। वहीं जिला निर्वाचन अधिकारी पंकज राय ने अड़तालीस बिलासपुर सदर निर्वाचन क्षेत्र की पोलिंग पार्टियों को अपने अपने गंतव्य स्थान के लिए रवाना किया है। उन्होंने स्वतंत्र, निष्पक्ष, पारदर्शी व शांतिपूर्वक मतदान प्रक्रिया की पूर्ति के लिए पोलिंग पार्टियों के सदस्यों को शुभकामनाएं भी दी हैं। उन्होंने कहा कि भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार सभी पोलिंग पार्टियां मतदान प्रक्रिया में अपने कार्यों का निर्वहन जिम्मेदारी पूर्वक करें। जिले में सभी चार सौ अठारह पोलिंग पार्टियों को मतदान केंद्रों के लिए रवाना कर दिया गया है। यानी कहा जाए कि पोलिंग पार्टियों को रवाना कर दिया गया है। वहीं शांति और सौहार्दपूर्वक ये मतदान कराने के लिए चुनाव आयोग ने पहले से ही अधिकारियों को कड़ा निर्देश दिया है कि किसी भी प्रकार की अनहोनी ना हो, उसके पहले शासन प्रशासन पूरी तरीके से तत्पर रहें और चुनाव प्रक्रिया को संपन्न कराएं। वहीं आज शाम पाँच बजे के बाद चुनाव प्रचार थम गया है। अब डोर टू डोर ही सिर्फ प्रचार हो पाएगी। वहीं कांग्रेस डोर टू डोर प्रचार के माध्यम से जनता के दिलों में अपनी जगह बनाने की कोशिश करेगी। एक बार फिर पाँच सालों जो हर पाँच साल के बाद सत्ता परिवर्तन की आहट होती है उसे कायम रखेगी। वहीं इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए बिलासपुर से हमारे संवाददाता सुरेंद्र जामवाल जुड़ गए हैं। सुरेंद्र, पांच बजे तक मतदान और कुल मिलाकर प्रचार प्रसार थम चुका है, जनसभाएं थम चुकी हैं, अब डोर टू डोर सिर्फ और सिर्फ प्रचार हो सकेगी। जनता और नेता के बीच में जो समन्वय है वो कैसे देखा जा रहा है?
जी, आज जो चुनाव प्रचार का जो आखिरी दिन था उसमें पाँच बजे के बाद चुनाव प्रचार बिल्कुल तो थम चुका है, जिसके बाद जो भी प्रचार प्रचार चलेगा वो डोर टू डोर चलेगा, जिससे किसी भी तरह का शोर शराबा नहीं होने का है।
वहीं अगर बात करें कि ये निर्वाचन आयोग की तरफ से कहा गया है कि किसी भी तरीके से अनहोनी ना हो और सभी पोलिंग पार्टियां जो रवाना की गई हैं अपने अपने गंतव्य स्थानों के लिए, उनको लेकर क्या कुछ अपडेट है?
जी, जिला निर्वाचन अधिकारी पंकज राय के द्वारा बिलासपुर जिला के सभी मतलब जिला के चार सौ अठारह बूथों के ऊपर जो भी पोलिंग पार्टियां थी उनको रवाना किया गया है। और जो जब हमारी जो मातृभाषा है उसमें अगर बात की जाए तो उन मातृभाषा के दौरान उनको खाने पीने के लिए भी कुछ सामान दिया गया है।
वहीं सुरेंद्र, आज शाम पाँच बजे मतदान संपन्न मतदान यानी कहा जाए प्रचार थम गया है, लेकिन सवाल यही है कि बिलासपुर की समस्या और जनता की मांग क्या है? बिलासपुर की जनता इस बार किस मुद्दे को लेकर मतदान करने वाली है? सुरेंद्र।
क्या भाजपा की बात की जाए, अगर मुद्दे की बात की तो भाजपा विकास के जो मुद्दा उनका है वो विकास का है। जो हमने पांच सालों में जितना भी विकास कराया उस विकास के को लेकर और लोगों के बीच में जा रही है और विकास के ऊपर उन्होंने लोगों से वोट मांगने का जो तरीका था वो अख्तियार किया गया था।
वहीं सुरेंद्र, सवाल ये खड़ा होता है कि लगातार पांच सालों तक बीजेपी ने सत्ता पर राज किया और हिमाचल को चलाया, लेकिन कांग्रेस का ये कहना है कि पांच सालों तक बीजेपी ने जो काम किया है उससे ये लगता नहीं कि हिमाचल की जनता एक बार बीजेपी को फिर से सत्ता पर बैठाएगी। वहीं बिलासपुर की अगर जनता की हम बात करें, बिलासपुर की जनसैलाब की अगर हम बात करें तो बिलासपुर की जनता इस बार किन मुद्दों को लेकर मतदान करने वाली है, वो मुद्दे कौन होंगे? सुरेंद्र।
अगर मुद्दों की बात की जाए अगर मुद्दों की बात की जाए मुद्दों भाजपा के लिए जहां अपना जो विकास का मुद्दा वो विकास को लेकर जनता के पास जा रही है और कांग्रेस का जो मुद्दा है, कांग्रेस तो सबसे बड़ा मुद्दा है ओ पी एस का, कि हम जब भी सत्ता में आएंगे तो ओ पी एस को जो स्कीम है उसको हम बहाल करेंगे। और सेकंड जो दूसरा है वो दूसरा ये है कि हम हर एक महिलाओं को, चाहे उसमें कोई भी हो, उनको हम हर एक महीने हर महीने के पंद्रह सौ रुपए दिए जाएंगे।
सुरेंद्र, लास्ट सवाल आपसे कि अब ये दो बारह तारीख को मतदान होना है और मतदान से पहले अगर हम हिमाचल का रुख पूछें, अगर हिमाचल की हकीकत पूछें, हिमाचल की जनता की मांग पूछें, तो कौन सी मांगे हैं जिसे पूरी करनी होगी पार्टियों को, और इस बार हिमाचल की जनता किसे चुनने जा रही है? आपने जमीनी हकीकत देखी है और पूरा चुनाव आपने कवर किया है। सुरेंद्र।
जी, अगर लोगों की जो हकीकत की जो बात की जाती है, जिसमें चाहे कोई भी बड़ा मुद्दा हो चाहे छोटा मुद्दा हो, लोग उन हकीकत को अगर ध्यान में रखकर अगर वोट देंगे तो वोट कहीं ना कहीं ये वोट अब इस बार कांग्रेस की झोली में जाने को तैयार बैठे हुए हैं, क्योंकि जो ओ पी एस कर्मचारियों का मुद्दा है वो ओ पी एस का है और जो आम जनता का मुद्दा वो महंगाई है, भ्रष्टाचार है या दूसरे कई बड़े मुद्दे हैं जिनको लेकर लोग भी अब चाहते हैं कि जो पांच साल जो सत्ता में बैठी भाजपा पार्टी थी उसको कहीं ना कहीं जो दरकिनार किया जाए और पांच साल का जो प्रवृत्ति हिमाचल प्रदेश में चली है, पांच साल एक सरकार के, पांच साल दूसरे सरकार के, उस सरकार की जो प्रवृत्ति है उसको ही बना के ही रखा जाएगा।
सुरेंद्र, आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अधिक जानकारी साझा की।
वहीं बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जहां हिमाचल प्रदेश में मौसम ने फिर से करवट बदल ली है। वहीं प्रदेश के अधिकतर इलाकों में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। मौसम विशेषज्ञों ने आज लाहौल स्पीति, किन्नौर व ऊना को छोड़ बाकी नौ जिलों में ठंड की बढ़ती आशंका को देखकर अलर्ट जारी किया है। वहीं इसे लेकर प्रशासन ने सैलानियों को अलर्ट किया है। ऊंचे क्षेत्रों में हिमपात व मैदानी इलाकों में वर्षा हो सकती है। वहीं आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में मौसम ने एक बार फिर करवट बदली है। वहीं प्रदेश के अधिकतर इलाकों में सुबह से ही बादल छाए हुए हैं। मौसम विशेषज्ञों ने आज लाहौल स्पीति, किन्नौर व ऊना को छोड़ बाकी नौ जिलों में ठंड की आशंका जताई है। वहीं इसे लेकर प्रशासन ने सैलानियों को अलर्ट किया है। ऊंचे क्षेत्रों में हिमपात व मैदानी इलाकों में वर्षा हो सकती है और लगातार इस ठंड के मौसम में भी आज पोलिंग पार्टियों को भी रवाना किया गया है। हिमाचल में चुनाव है जिसे लेकर राजनीतिक सरगर्मी बढ़ी हुई है। वहीं मौसम की बात करें तो मौसम में ठंड का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है और लोगों को ऊंचे इलाके में रहने के लिए जो लोग रह रहे हैं उन्हें अलर्ट किया गया है और किसी भी प्रकार का जोखिम न उठाएं। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने लगातार लोगों को अलर्ट जारी किया है कि किसी भी प्रकार का जोखिम न उठाएं। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक अगर कहा जाए तो ऊंचे इलाकों में बारिश हो सकती है और ठंड बढ़ने की आशंका है। वहीं हिमाचल प्रदेश की जो राजनीति है वो भी ठंड के मौसम में बिल्कुल गर्म हो चुकी है, यानी कहा जाए कि बढ़ती ठंड के बीच में राजनीति भी बिल्कुल गर्म है। अब ये देखना होगा कि इस ठंडी बढ़ती ठंड के बीच में राजनीति की कितनी रोटी गर्म रहती है। शासन फिलहाल इस बुलेटिन में हमारे साथ इतना ही। बाकी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए ANB news. नमस्कार।
देखिए ANB news पर हिमाचल का महासंग्राम।